छे गाओं माखन दाना छेतर के ग्राम टाकली मोरी की कई महिलाएं बच्चों के साथ खंडवा जनसुन भाई में पहुची और गाओं के अवैद विक्री शराप को बंद कराने की मांग की ग्रामिन महिलाओं ने अपने व्यथा सुनाते हुए बताया कि पती घर में शराप पी कर आते हैं और मार पीट करते हैं जगड़ा करते हैं घर में पैसे नहीं देते सामान भी नहीं लाते और सरकार द्वारा मिलने वाले अनाज भी लेकर बेच देते हैं जिससे हम सभी गाओ की महिलाएं परेशान हो गई हैं गाओं की 13 साल 14 साल के बच्चे भी शराब पीने लगे हैं महिलाओं ने कहा कि सहाब हमारे गाओं में बिक रही शराब बंद करवा दो हम अपने और बच्चों की भविश्य को लेकर बहुत परिशान हो गए हैं और शराब बंद नहीं हुई तो गाउं में कई मौतें हो जाएंगी हमारी मदद करो वहीं अधिकारियों के सामने महिलाएं रोते बिलखते नज़राइं साराब के इसमें आये हैं कि साराब बंद करवाना है पती लोगों साराब पीक आते हैं और हमें मार्टोप करते हैं और हमें तकलिफ पहुचाते हैं और हमें आरे दिन आते हैं साराब पीके और गाली गलजु करते हैं और हमको मारते हैं और बोलते हैं कि हम पीके आएंगे हमक तो पुरा गाउं का कहिना है कि यह सराब बंद करवाए तो कहीं मोत्यों हो जाएगी चोटे चोटे बाल बच्चे उनको भी हमने इस्कुल सी छोड़वा दिये और उनको काम दंदे में लगवा दिये क्यों कि अदमी लोग की 300 रुपे मजदूरी है और बाई की 1500 रुपे तो बाई ने क्या करना है हमारे घर में आनाज नहीं रहता है जो सरकारी गला मिलता है वो भी अदमी लेके जाते हैं और उसको सराब आलेों रोटा का पीर जाते हैं कुछ महिलायँ सराब के कारोबार करने लग गई है कुछ ऊनके पती कणने लग चे तक सब लगबबग सबक एकछ उखार राए नियुक्षान सबस्क्रावग करता है ख़ंद हो सबस्क्राइफ जा तो वहां पर अवैद सराब दिख रही है उस पर हमने अपने जो संबंदित सरकेल के संस्पेक्टर उनको इंफॉर्म कर दिया है उसे बहुत जल्दी एक्सन होगा और उसमें हम यह है कि वो कहरे को वर्दी में जाते हैं तो पहले से कहीं खबर वर हो जाती है तो हम उसमें एक प्लान कर रहे हैं कि उसमें कुछ सिविल में भी हम बंदे भेजेंगे अपनी सिपाई ताकि हम उनको पकड़ सके प्रात दरपन न्यूज के लिए उंकारिश्वर माधानता से आका शुक्ला कि रहे